दोस्तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसेम लिस्ट के बारे में जहां पर सेवी की तरह से आज के दिन अगेन पांच कमपरियों के उपर बड़ी कार्यवाही करी जा रही है वहीं टाटा ग्रूप के चार स्टॉक्स टाटा मोटर्स टाटा एलेक्जी तेजस नेटवर्क और टीसी इस को लेकर भी कुछ बड़ी अपडेट निकल कर आई है वहीं बात करें रूट मोबाईल की तो आईविक को डिकलायर करने के बाद में ही रूट मोबाईल के अंदर आज के दिन हमें लगबख 6-7% की बड़ी गिरावट भी देखने को मिली है तो उस गिरावट की वज़य क्या है और ये गिरावट कहां तक जाने वाली है और इसी भी भारती इटेल और एकसेस बेंग को लेकर भी कुछ बड़ी अपडेट्स निकल कर आई है वहीं सुप्रीम इंजिनियरिंग को लेकर भी और मास्टिक शेर्स को लेकर भी कुछ बड़ी अपडेट्स है इन सभी अपडेट्स को एक ही वीडियो के अंदर हम कवर कने वाले हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मिना किसी देरी के सबसे भिले बात कर लेते हैं Tata Motors के बारे में आज की दिन Tata Motors जहां पर हमें एक फ्लेट क्लोजिंग देखने को मिल रही है अगर तेजस नेटवर की बात करें तो 4% की तीजी आज की दिन हमें तेजस नेटवर के अंदर देखने को मिल रही है बात करी कि न्यूस क्या निकल कर आई है तो आप देख सकते हैं यहां पर एक जापनिस सेमी कंड़क्टर मैनुफिक्चरिंग कमपनी ने तेजस नेटवर के साथ में बहुत ही शानदर आज के दिन पार्टनर्शिप करी है जिसा कि आपको पता है कि तेजस का नाम भी इन्वाल होते भी देखने को मिल रहा है और अल्टिमिटली तेजस यहां पर 300 मिलियन यूइस डॉलर का इंवेस्मेंट करने जा रही है और इनी सब के बीच में टाटा एलेक्जी का नाम भी यहां पर जोड़ा जा रहा है तो अल्टिमेटली टाटा ग्रूप की एक कमपनी नहीं बलके सभी कमपनी मिल कर यहां पर अपने बिजनस एक्सपांशन में लगी हुई है याने कि अगर आप देखेंगे कि टाटा ग्रूप को अगर अगर अलेक्ट्रिकल वीकल्स भी बनाना है और उसके लिए कमपनी को अलेक्ट्रिकल वीकल्स चार्जिंग पॉइंट्स की रिक्वाइरमेंट ही या फिर company को semiconductor chip के requirement ही तो उन सभी requirement को fulfill करने के लिए Tata Group को किसी और company के पास नहीं जाना पड़ता है बलकि Tata Group के ही जो other company से उनसे वो requirement पूरी तरीके से fulfill हो जाती है तो ultimately अगर आपने Tata Group के अंदर investment कर रखाए तो यहाँ पर आप अपनी positions को hold कर सकते हैं Otherwise Tata Motors long term का share है Recently company ने commercial vehicles के prices को increase करने का decision लिया है जो कि 1st July से हमें effective होते विए देखने को मिलेगा तो वो तो एक positive outcomes ही ही साथ ही साथ यहाँ पर 1st of July के दिन हमें auto sales के numbers भी आते विए देखने को मिलने वाले हैं जिसमें again Tata Motors other auto sectors कमपनियों को beat कर सकता है Tejas Network जब से Tata Group ने Tejas Networks के अंदर एक majority stakes को acquire किया है उसके बाद से Tejas Networks के अंदर भी काफी अच्छी रेलिया में देखने को मिल रही है Tata LXZ की बात करें तो आज के दिन 2% की रेलिया में Tata LXZ के अंदर भी देखने को मिल रही है इस shares ने भी long term में काफी अच्छे returns बना कर दिये है और बात करें TCS की तो TCS तो already world की second largest IT sector company है और काफी अच्छी performance past में भी अपने investors को बना कर दे चुकी है तो यदि आपने Tata Group के इन 4 stocks के अंदर investment कर रखा है एसेम लिस्ट की short term list के stage 1 के अंदर include किया गया है जिसमें नाकोडा Group of Industry Limited, सालासा Techno Engineering Limited, VG Finance Limited, धन वर्षा, Finwest Limited और Hilton Metal Foreign Limited का नाम दिखने को मिल रहा है वहीं आज के दिन total 2 company को एसेम लिस्ट की stage 1 की short term list से बाहर किया गया है जिसमें Upper Industry Limited और VVM Labs Limited का नाम दिखने को मिल रहा है वहीं long term ASM list की बात करें तो total 2 company को long term ASM list की stage 1 के अंदर include किया गया है जिसमें The Nora, India Limited और Rain Engine, Valve Limited का नाम हमें दिखने को मिल रहा है तो यदि आपने इन company के अंदर investment कर रहा है तो यहाँ पर अब आप अपनी strategy को थोड़ा सा change करके चल सकते है बतकर लिते हैं next shares के बारे में जिसका नाम है Root Mobile Limited आज के दिन Root Mobile Limited के अंदर हमें almost 7% की गिरावर देखने को मिल रही है पीछले 5-6 trading session Root Mobile Limited के shareholders के लिए काफी अच्छे रहे company ने पीछले 5 दिन में almost 12-15% के returns अपने investors को बना कर दी है कल ही company ने buyback का announcement के आए company open market में buyback लेकर आ रही है जहाँ पर 1700 रुपे के maximum price band रखी गई है लेकिन अगर आपने Root Mobile के अंदर investment कर रखा है तो आपको यहाँ पर buyback, split, bonus को देखकर investment नहीं करना है company की performance को देखकर investment करना है और अगर Root Mobile की बात करें तो Root Mobile बहुत ही शांदर company है यहाँ पर आप अपनी positions को hold करते हुए चल सकते हैं तो यहाँ पर 1180 रुपे के stop loss को धियान में रखते हुए आप अपनी positions को यहाँ पर carry करते हुए चल सकते हैं बात कर लेते हैं next share के बारे में जिसका नाम है Mastic Limited आज के दिन इस share के अंदर हमें 0.5% की गिरावर देखने को मिल रही है यहाँ इस share को लेकर आज के दिन एक बड़ी update निकल कर आ रही है Mastic ने यहाँ पर partnership करी है Netscop to accelerate its cloud security तो यहाँ पर cloud security को लेकर यहाँ पर यह जो Mastic की partnership हमें देखने को मिल रही है जिससे कल के दिन इस share के उपर आप नजर बनाए रख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ positive moment देखने को मिल सकते हैं नहीं बात करें next shares की तो भारती ideal के बारे में मैं यहाँ पर बात करा हूँ आज के दिन भारती ideal के अंदर आपको 0.7% की तीज़ी देखने को मिली वही एक्सिस बिंग के अंदर आज के दिन आपको almost 5.3% की गिरावट देखने को मिल रही है लेकिन आज के दिन जो news निकल कर आई है वो positive news है भारती ideal और axis bank ने यहाँ पर partnership करी है तो जिसके चलते कल यह दोनों shares again आपको काफी ज़्यदा focus में रहते हुए देखने को मिलने वाले हैं अगर आप भारती ideal और axis bank के अंदर investment करके भिटे हैं यह share bill long term के लिए काफी अच्छे हैं क्योंकि भारती ideal 5G spectrum आने के बाद में काफी ज़्यदा focus में रहने वाला है और axis bank private sector bank में काफी जानी मानी bank है तो यहाँ पर भी आप अपनी positions को hold करते वे चल सकते हैं 600 रुपे के stop loss को ध्यान में रखते हुए axis bank के recently BNP peribes की तरफ से यहाँ पर जो target price भी निकल कर आए हैं वो 900 सित्तर रुपे के निकल कर आए हैं याने कि यहाँ पर buy की rating दी गई है तो यहाँ पर अगर आप banking sector के अंदर investment करना चाहते हैं तो axis bank के अंदर भी आप investment कर सकते हैं लेकिन मेरा personally यहाँ पर मानना है कि HDFC bank के अंदर आपको यहाँ पर अभी के टाइम पर SIP करना चाहिए सेकेंड अगर share बताओं तो ICICI bank को भी आप priority दे सकते हैं चलिए बात कर लेती नेक्स share के बारे में जिसका नाम है Supreme Engineering Limited आज के दिन Supreme Engineering Limited के अंदर आपको साड़े तीन परसेंट की तीजी देखने को मिल रही है इस penny stocks ने काफी अच्छी रिटन्स अपने investors को past में भी बना कर दिये हैं और यहाँ पर recently company अपने business expansion को लेकर काफी ज़्यादा विचार कर रही है जिस कारण से यदि आप इस penny shares के अंदर investment करना चाहते हैं तो इस share को भी आप अपने watch list में इट करते वे चल सकते हैं लेकिन इस penny shares के अंदर risk बहुत ज़्यादा है तो investment सिर्फ इत्ता ही करें जितनी आप risk यहाँ पर bear कर सकते हैं अधकले ते next share के बारे में जिसका नाम है Xpro India Limited जियां दोस्तों Xpro India Limited इसने पीछले चे महिने में लगबख 12.5% के returns अपने investors को बना कर दिये हैं पीछले एक साल की बात करें तो 600% से भी ज़्यादा के returns इस company ने अपने investors को बना कर दिये हैं याने कि company के performance काफी अच्छी रही है बात करें कि इस company के अंदर क्या important announcement देखने को मल रही है तो company ने अपने shareholders के लिए 2 is to 1 के ratio का bonus announce क्या है याने कि हर 2 share के बदले एक share company आपको bonus के रुप में देने जा रही है जहां पर कल आपके पास आखरी मुखाए यदि आप bonus shares के लिए eligible होना चाते हैं तो यदि आप इस shares के अंदर investment करना चाते हैं तो कल आप यहां पर investment कर सकते हैं और bonus share के लिए eligible हो सकते हैं लेकिन bonus share declare होने के बाद में उसकी share price भी उसी क्या according आपको adjust होते वे भी देखने को मिलेगी तो उमीदे आपको वीडियो और update पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो और update पसंद आई हैं तो इसे like और share करना मत बुलिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए stay connected, stay updated